दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में ईडब्ल्यूएस आरक्षण वालों को उम्र सीमा में छूट नहीं देगी नीतीश सरकार, विधानसभा में किया ऐलान। जी हां, सरकारी नौकरियों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षण के मामले पर बिहार सरकार ने बड़ा ऐलान किया है।
नीतीश
सरकार ने कल बिहार विधानसभा में स्पष्ट किया कि वह ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में कोई छूट नहीं देने जा रही है। दरअसल विधानसभा में कांग्रेस विधायक अजीत शर्मा समेत अन्य सदस्यों की तरफ से ईडब्ल्यूएस छात्रों को उम्र सीमा में छूट और बैकलॉग को लेकर ध्यानाकर्षण सूचना लाई थी। इसके जवाब में सरकार ने स्पष्ट किया कि केंद्र सरकार की तरफ से बनाए गए कानून के तहत ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में कोई छूट नहीं मिलेगी। बड़ी खबर, जातिगत जनगणना को लेकर सीएम ने किया विपक्ष का समर्थन, इस तारीख को पीएम से करेंगे मुलाकात। जी हां, बड़ी खबर पटना विधानमंडल से सामने आई है, जहां जातिगत जनगणना को लेकर विपक्ष सदस्यों की मांग पर सीएम नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री से मिलने की मांग को स्वीकार कर लिया है। इस बात की जानकारी देते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि जातिगत जनगणना को लेकर सीएम नीतीश कुमार का रवैया सकारात्मक रहा है और उन्होंने भरोसा दिया है कि वह इस संबंध में प्रधानमंत्री से मुलाकात कर बात करेंगे। साथ ही तेजस्वी यादव ने बताया कि मुख्यमंत्री ने कहा है कि 2 अगस्त तक प्रधानमंत्री से मुलाकात करने के लिए समय मांगेंगे। तेजस्वी यादव ने कहा कि सीएम ने कहा है कि वह जातिगत जनगणना का समर्थन करते हैं। सीएम ने मुलाकात के दौरान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सहित तेज प्रताप यादव, ललित यादव, कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा और माले के विधायक महबूब आलम मौजूद रहे। पटना विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन करना चाह रहे छात्रों के लिए अच्छी खबर, इस बार नहीं होगा एंट्रेंस टेस्ट। जी हां, पटना विश्वविद्यालय के स्नातक पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन 1 अगस्त से लिए जाएंगे। आवेदन प्रक्रिया 20 अगस्त तक चलेगी। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन ने सत्र 2021-22 के लिए एंट्रेंस टेस्ट नहीं लेने का फैसला किया है। इसके लिए राजभवन से आदेश लेने की प्रक्रिया चल रही है। राजभवन से आदेश मिलने के प्रत्याशा में ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जारी है। इसमें पटना विश्वविद्यालय के स्नातक नियमित सेल्फ फाइनेंस एवं व्यावसायिक कोर्स में भी नामांकन लिया जा सकता है। एक आवेदन से छात्र अपनी सुविधा अनुसार सभी संकाय में नामांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं। पटना विश्वविद्यालय के कुल सचिव डॉक्टर जितेंद्र कुमार ने बताया कि 3 वर्षीय स्नातक नियमित पाठ्यक्रम बीए, बीएससी एवं बीकॉम, सेल्फ फाइनेंस सब व्यावसायिक पाठ्यक्रम BCom, BCA, BBA, BA in mass communication, BA in social work, BSc in biotechnology, BA in functional English, BSc.
in environment science में नामांकन होगा। इसके अतिरिक्त LLB, bachelor of library science, bachelor of fine arts एवं अन्य पीजी कार्यक्रम को लेकर भी यह अधिसूचना जारी की गई है। पटना विश्वविद्यालय में नामांकन प्रक्रिया में केवल 2021-22 सत्र के लिए एंट्रेंस टेस्ट से छात्रों को छूट दी गई है। बड़ी खबर, सीबीएसई का ट्वेल्थ रिजल्ट जारी, पटना जोन का अंठानवे दशमलव नौ प्रतिशत रिजल्ट। सीबीएसई के ट्वेल्थ के रिजल्ट के स्टूडेंट के चेहरे खुल उठे, कहा एग्जाम होता तो और बेहतर होता रिजल्ट। जहां central board of secondary education यानी कि सीबीएसई ने शुक्रवार को बारहवीं का रिजल्ट जारी कर दिया। पटना जोन का रिजल्ट अंठानवे दशमलव नौ प्रतिशत रहा। रिजल्ट जारी होते ही स्टूडेंट खुशी से कूद पड़े। सुबह से ही उन्हें रिजल्ट का इंतजार था। सीबीएसई ने राष्ट्रीय औसत अंकों के आधार पर रिजल्ट जारी किया है। इस कारण स्टूडेंट के साथ साथ स्कूल भी परेशान है। बिहार में लगभग 600 स्कूल सीबीएसई से संबंध है। पटना में लगभग 80 स्कूल सीबीएसई से संबंध है। इधर सीबीएसई के स्टूडेंट का कहना है कि अगर एग्जाम लिया जाता तो हम लोगों का नंबर और भी अच्छा होता। हालांकि कोरोना काल के कारण परीक्षा लेना संभव नहीं था, इसीलिए मिले नंबर से ही संतुष्ट है। साथ ही आपको बता दें कि पूरे देश में पटना जोन चौदहवें स्थान पर रहा है। बड़ी खबर, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का बड़ा ऐलान, पंजीकृत स्कूल में गरीब छात्रों को परेशानी हुई तो होगी कार्रवाई। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि शिक्षा का अधिकार के तहत पंजीकृत स्कूल में गरीब छात्रों को असुविधा हुई तो सरकार कार्रवाई करेगी। प्रावधान के अनुसार सभी पंजीकृत स्कूलों को 25% वंचित और कमजोर वर्ग के बच्चों का नामांकन लेना है। मंत्री विधान परिषद में शुक्रवार को रामचंद्र पूर्वे के अल्प सूचित प्रश्न का जवाब दे रहे प्रश्नकर्ता ने चार का नाम देते हुए कहा था कि इन स्कूलों में गरीब छात्रों का नामांकन तो हुआ, लेकिन बाद में प्रबंधन ने उन्हें निकाल दिया। जवाब देते हुए मंत्री ने कहा कि प्रश्न में सन्निहित दो पटना और दानापुर के स्कूलों का पंजीकरण नहीं है। शेष दो स्कूलों में नामांकित बच्चे आज भी पढ़ रहे हैं। कोरोना के कारण स्कूल बंद रहने से इन्हें परेशानी हुई होगी। किसी को स्कूल से निकाले जाने की सूचना नहीं है। बड़ी खबर, बिहार के चालीस हजार आशा कर्मियों को मिलेगा स्मार्टफोन। जी हां, राज्य के चालीस हजार से अधिक आशा कर्मियों को स्मार्टफोन दिया जाएगा। 15 अगस्त के पहले सरकार सूबे के सभी आशा कर्मियों को स्मार्टफोन मुहैया करा देगी। वहीं सूबे के सभी एएनएम और आशा कर्मियों को विभिन्न प्रकार के उपकरण युक्त किट भी दी जाएगी। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए प्रथम अनुपूरक बजट के तहत अनुदान मांग के जवाब के दौरान सदन में यह घोषणा की है। बिहार में अगले 24 से 48 घंटे तक बारिश का अलर्ट। रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद में ऑरेंज अलर्ट जारी। पटना समेत 16 जिलों में 30 एमएम तक बारिश की संभावना। जी हां, मौसम विभाग ने 24 से 48 घंटे में पूरे बिहार में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। राज्य में कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होगी, जबकि दक्षिण बिहार में भारी बारिश को लेकर अलर्ट है। पटना, गया, औरंगाबाद, नवादा, जहानाबाद और नालंदा में भी भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने आम लोगों से खराब मौसम में सुरक्षा को लेकर हमेशा अलर्ट रहने को कहा है। मौसम विभाग ने मानसून की सक्रियता को लेकर रोहतास, भभुआ, और औरंगाबाद में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। ट्रफ रेखा की वजह से 48 घंटे के दौरान बिहार के उत्तर हिस्से में भारी बारिश होने की संभावना है, जबकि पटना, गया, बेगूसराय, जहानाबाद सहित बिहार के दक्षिण हिस्से में स्थित 16 जिलों में 30 एमएम तक बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने रोहतास, बाबा और औरंगाबाद में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, जहां पर तेज हवा के साथ वज्रपात और 60 एमएम तक बारिश होने का पूर्वानुमान है। बड़ी खबर, बिहार की कई नदियां अभी भी खतरे के निशान से ऊपर, जाने कहां है कितना खतरा। जी हां, केंद्रीय जल आयोग के अनुसार गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, अधवारा नदी, महानंदी और कोसी नदी का जलस्तर कई जगहों पर खतरे के निशान से ऊपर है। केंद्रीय जल आयोग के अनुसार गंडक नदी का जलस्तर डुमरिया घाट में खतरे के निशान से अड़तीस सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर रसोड़ा में एक सौ पाँच सेंटीमीटर ऊपर है। इसके जलस्तर में बावन सेंटीमीटर कमी होने की संभावना है। खगड़िया में कोसी नदी का जलस्तर बलतारा में खतरे के निशान से 124 सेंटीमीटर ऊपर है। इसके जलस्तर में 5 सेंटीमीटर की वृद्धि होने की संभावना है। दरभंगा के एकमी घाट में अधवारा नदी का जलस्तर खतरे के निशान से 48 सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं मधुबनी जिले में कमला बलान नदी झंझारपुर में खतरे के निशान से 9 सेंटीमीटर नीचे है। इसके जलस्तर में 109 सेंटीमीटर कमी होने की संभावना है। कमला बलान नदी का जलस्तर जयनगर में खतरे के निशान से सैंतालीस सेंटीमीटर ऊपर है। इसके जलस्तर में बत्तीस सेंटीमीटर की कमी होने की संभावना है। मुजफ्फरपुर में बागमती नदी का जल स्तर बेनीबाद में 22 सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं दरभंगा के हाईघाट में बागमती नदी का जलस्तर तिरालीस सेंटीमीटर खतरे के निशान से ऊपर है। दरभंगा में कमतौल अधवारा नदी का जलस्तर खतरे के निशान से 7 सेंटीमीटर नीचे है। इसके जलस्तर में 17 सेंटीमीटर की वृद्धि होने की संभावना है। इसके अलावा परमान नदी का जलस्तर अररिया में खतरे के निशान से 7 सेंटीमीटर नीचे है। इसके जलस्तर में 13 सेंटीमीटर की वृद्धि होने की संभावना है। बड़ी खबर 16 करोड़ के इंजेक्शन से बचे की आयांश की जान, बिहार विधानसभा में उठा मासूम के इलाज का मामला, एसएमए से पीड़ित है बच्चा। जी हां, गंभीर बीमारी से ग्रसित रोहतास के आयांश के मामले को बिहार सरकार देखेगी। विधान परिषद के कार्यकारी सभापति ने कहा कि सरकार ने संज्ञान में लिया है, प्रावधान के अनुसार इसके लिए कुछ करने का प्रयास होगा। इस मामले में बीजेपी के परिषद सदस्य संजय प्रकाश ने सरकार के संज्ञान में लाया है। उन्होंने कहा कि आयांश मर्क्यूलर आर्टोपी से पीड़ित है, इसके इलाज की सुई सोलह करोड़ रुपए की है। आम लोगों के साथ जनप्रतिनिधियों ने भी अपने स्तर से व्यवस्था करने का प्रयास किया है। सरकार को भी इस परिवार की मदद करनी चाहिए। उसके बाद सभापति ने यह नियमन दिया कि सरकार ने संज्ञान में लिया है। इसी बीच लोजपा नेता कृष्णा सिंह कल्लू ने भी आयांश की मदद की मांग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से की है। बासठ लाख अस्सी हजार रुपए की निकासी मामले में बड़ी कार्रवाई, प्रिंसिपल हटाए गए, अकाउंटेंट सस्पेंड। जी हां, पटना कॉलेज के खाते से बासठ लाख अस्सी हजार रुपए की निकासी मामले में बड़ी कार्रवाई की गई है। पटना विश्वविद्यालय प्रशासन ने पटना कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर अशोक कुमार को पद से हटा दिया है। इन्हें संस्कृत विभाग में वापस भेज दिया गया है। विश्वविद्यालय की ओर से पहले कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था। प्राचार्य का जवाब सही नहीं पाए जाने पर कार्रवाई की गई है। इसके अलावा कॉलेज के Accountant cum head assistant S Ali Abbas को भी निलंबित कर दिया गया है। बड़ी खबर, डीएलएड कोर्स में नामांकन को 18 अगस्त से आवेदन शुरू। जहां बिहार के राजकीय शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में शैक्षणिक सत्र 2021-22 में डीएलएड कोर्स में नामांकन की अधिसूचना गुरुवार को शिक्षा विभाग ने जारी कर दी है। लगातार तीसरे साल नामांकन की प्रक्रिया संयुक्त प्रवेश परीक्षा की जगह सभी शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय द्वारा अलग अलग चलाई जाएंगे। यह महाविद्यालय व संस्थान प्राप्त आवेदनों के आधार पर मेगा सूची बनाएंगे और उसी के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। सभी संस्थान एनसीटी द्वारा उनके लिए गए स्वीकृति की गई सीटों के अपेक्षा नामांकन की प्रक्रिया आरंभ करेगी। कोई भी कॉलेज नामांकन के अलग से सूचना निर्गत नहीं करेगा। शिक्षा विभाग द्वारा जारी डीएलएड नामांकन शेड्यूल के मुताबिक इच्छुक विद्यार्थी 18 अगस्त से 1 सितंबर तक राज्य के जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, प्राथमिक शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय और प्रखंड अध्यापक शिक्षा संस्थान में आवेदन कर सकेंगे। साथ ही आपको बता दें कि 9 सितंबर को मेगा सूची का निर्माण और नामांकन समिति की बैठक होगी। बड़ी खबर, बिहार में पहली बार आयोजित होगा biggest dance talent hunt I am dance, 30 जुलाई से 27 अगस्त तक होगा रजिस्ट्रेशन। जी हां, बिहार के गलियों में छुपी नृत्य प्रतिभाओं को राष्ट्रीय स्तर का मंच देने के लिए बिहार में पहली बार biggest dance talent hunt I am dance का आयोजन किया जा रहा है। इस बिगेस्ट डांस टैलेंट हंट का आयोजन सिग्निफिकेंट एंटरटेनमेंट रियायत फाउंडेशन के एसोसिएशन के साथ मिलकर कर रही है। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए सिग्निफिकेंट एंटरटेनमेंट का ऐप डाउनलोड करना होगा जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन की समय सीमा आज यानी 30 जुलाई से 27 अगस्त तक रखा गया है। बड़ी खबर, 31 अगस्त तक अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर बड़ा प्रतिबंध, डीजीसीए का बड़ा फैसला। जी हां, देश में कोरोना महामारी की वजह से इंटरनेशनल कॉमर्शियल फ्लाइट के आवाजाही पर रोक को 31 अगस्त 2021 तक बढ़ा दिया गया है। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने इससे संबंधित सूचना जारी कर दी है। और अंत की बड़े खबर, अगर आपके आसपास हुई है यह घटना तो परिवार को मिलेंगे 5 लाख रुपए, जाने पूरी प्रक्रिया। जी हां, बिहार में हर साल सैकड़ों लोगों की सांप के डसने से जान चली जाती है। जिले में यह आंकड़ा 10 से 12 का है। जानकारी न होने के अभाव में पीड़ित परिवार गरीबी में जीने को मजबूर हो जाता है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि सांप काटने से मौत पर पीड़ित परिवार को सरकार के द्वारा 5 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाता है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि सांप काटने से मौत होने के दशा में मृतक के आश्रित को वन विभाग कार्यालय को आवेदन देना होगा। साथ में मृतक की पोस्टमार्टम रिपोर्ट और मृत्यु प्रमाण पत्र की कॉपी जमा करानी होगी। इसके बाद विभाग स्तर पर जाँच कराने के बाद मौत की पुष्टि होने पर 5 लाख रुपए का मुआवजा दिए जाने का प्रावधान है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में जातीय जनगणना होनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।